तो आपको सीधे प्रेस कॉन्फ्रेंस में ले चलते हैं।
ਮਜ਼ਦੂਰ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਮੇਟੀ ਤੋਂ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਮੋਰਚੇ ਦਾ ਕੋਆਰਡੀਨੇਟਰ ਬੋਲਦਾ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਆਗੂ ਨੇ, ਪਨੇੜੀ ਸਾਹਿਬ ਖੜੇ ਨੇ, ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਲੀਡਰ ਨੇ, ਯੂਪੀ ਦੇ ਲੀਡਰ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਉੱਤਰ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ। तो आज हम पूरे भारत के समक्ष अपनी वार्ता रखना चाहते हैं कि हमने भरसक कोशिश की कल की मीटिंग में कि कोई ना कोई इस तरह का निर्णय हो जाए जिससे हम जो है सरकार से टकराव से बचें और कुछ हमें मिले जिसकी हमें आशा थी। हम आशा करके ही, भरोसा करके ही पाँच घंटे मीटिंग में बैठे रहे। हमने उनके समक्ष हरियाणा की पोजीशन रखी कि हरियाणा को आपने बिल्कुल कश्मीर की वैली बना दिया है। आप हरियाणा में हर गांव में पुलिस भेज रहे हैं, हरियाणा के हर गांव में वाटर कैनन भेजे हैं आपने, हरियाणा के हर गांव में पटवारी जा रहे हैं, हरियाणा के हर गांव के किसानों को, रिश्तेदारों को तंग किया जा रहा, बोला जा रहा आपका बेटा एम बी बी एस कर रहा उसे करने नहीं देंगे, आपका बेटा डिग्री जिस तरह के लिए उसको होने नहीं देंगे, आपका घर भाई नौकरी कर रहा उसे नौकरी से निकाल देंगे और आपके पासपोर्ट रद्द कर देंगे। तो इस तरह की मतलब अन्य तरह की प्रताड़ना अधिक से अधिक है, जिस तरह का भी हम कह लें अधिक से अधिक है। और देखिए आप पंजाब हरियाणा किसी भारत के दो राज्य नहीं, ऐसे लगता है ये इंटरनेशनल बॉर्डर बन गए हैं। तो हमें जो नज़र आ रहा है, अब हमें मीडिया बोलता था आप रोड रोकते हैं, इससे लोगों को तकलीफ होती है। हम हम तो आज भी नहीं कह रहे रोड ब्लॉक करेंगे, आज भी नहीं कह रहे हैं कि हम कहें रोड रोकेंगे। अब तो सरकार ने स्वयं रोड रोक रखी है पिछले दो तीन दिन से, और जो वो दिखा रहे हैं कंक्रीट की दस दस फुट ऊंची लंबी जो दीवार बनाई गई है रोड्स में, मुझे बता, हम तो इसको देश के लिए अन्न उगाते हैं, उसको देश का पेट भरते हैं, और इन्होंने हमारे लिए जो है किलों की जो फसल है वो हमारे लिए उगा रखी है हमारे सामने। हमने तो मंत्री महोदय से कहा आपने महाराष्ट्र में जुल्म किया, आप मध्य प्रदेश में तीन सौ लोगों को डिटेन कर लिए, आप ये बेंगलोर से आ रहे थे ये हमारे लोग, उनकी एक औरत थी आगू, उसको बालों से जैसे खींचा गया, उसके सर पर चोट लगी, हम फिर आपसे वार्ता करने गए। आपने उड़ीसा में सौ किसान आ रहे से टिकटें ली हुई थी, उनको अरेस्ट कर लिया। आप इतना कुछ कर रहे हैं, फिर भी हम आपसे वार्ता करने पहुंचे। क्यों पहुंचे? कि हम चाहते थे मिल बैठ के इस मसले का कोई ना कोई हल हो जाए, पर हमें ना तो ये लगा, हम मंत्री महोदय पीयूष गोयल जी ऊपर कहे मैं बात करूंगा, पर कुछ लगा नहीं, उसके बाद कुछ हुआ। देखिए वहाँ मीटिंग में बैठे बैठे हमारे Twitter हैंडल बंद हो गए, हम वार्ता कर रहे हैं फिर भी हमारे Twitter हैंडल, फिर भी हमने कहा हम हम दरवाजा बातचीत का खुला रखेंगे।
हम आज भी कहते हैं सरकार कोई भी अनाउंसमेंट कर सकती है, और जो लगता उन्हें कि हम कुछ देना चाहते हैं तो वो दे दें, लेकिन सरकार जो कुछ कह रही है वो सिर्फ हमारे आंदोलन का टाइम पास करना चाहती है, जो हमने देखा। देखिए, सीधी सी बात, बहुत आसान बात है, एम एस पी खरीद की गारंटी का कानून वो कह रहे हैं, इसमें मंत्री महोदय कमेटी बना देते हैं। हमने सीधी सी बात, सी ए सी पी एक ऐसा अदारा है जो किसान के फसल के दाम के रेट के बारे में सिफारिश करता, वो सारी डिटेल्स ले लेता है। वो तेईस फसलों पे पिछले लंबे समय से भारत सरकार करती आ रही है, हर छः महीने बाद गेहूं हो, धान हो और चीज़ें हो, उनके ऊपर वो एम एस पी का अनाउंस करते हैं। कुछ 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 फसलें तो खरीदी जाती हैं, कुछ नहीं खरीदी। हमने कहा आपने कुछ नहीं करना, ये जो तेईस फसलों का आप अनाउंसमेंट कर रहे हैं पूरी कैलकुलेट करके, उसके ऊपर लीगल श्योरिटी कर दें भी आपकी मंडी में एम एस पी से नीचे बिकेगी नहीं। अब फिर बोले इस पर कमेटी बनाए, हमने बोला इस पर तर्क दीजिए, इस पर कमेटी बनाने की जरूरत है ही नहीं है। तो इससे वो बिल्कुल उसका जवाब उनके पास नहीं था। आप कमेटी बना के हमारे मुद्दे को डिलीट करना चाहते हैं। हमने ये भी बोला, मानयोग प्रधानमंत्री जब दो हज़ार बारह में कंज्यूमर अफेयर कमेटी के चेयरपर्सन थे तो उन्होंने कहा था एम एस पी गारंटी कानून देंगे, उनकी सिफारिश है। और दो हज़ार अठारह में तत्कालीन खेतीबाड़ी मंत्री सचिव की चिट्ठी है जिन्होंने कहा था C two plus fifty percent के अनुसार आपको फसलों के दाम देंगे, उन्होंने पूरी बात की हुई है उसमें। और इस तरह से जबलपुर हाई कोर्ट में जब कि, किसानों ने जब केस डाला था तो उन्होंने दोनों दोनों पक्षों को सुनकर, सरकार का पक्ष भी सुना, जो जो पी एल डालने वाले थे उसका पक्ष भी सुना, और निर्णय किया भी एम एस पी से नीचे किसान की फसल खरीदी नहीं, नहीं जाएगी। हमने तीनों तर्क उनके सामने रख दिए, पर मंत्री महोदय अकेले हमारे से। और दूसरा हमने कहा आपने दो साल पहले चिट्ठी लिखी हमें, उसमें बोला था एम एस पी खरीद की गारंटी का कानून बनाएंगे, तो दो साल तो निकल गए, समय तो आपको दिया, चालीस पैंतालीस दिन पहले हमने आंदोलन का ऐलान किया, तब कर लेते। तो उनका आंदोलन को टालने का मुद्दा था, जिससे हम निराश हुए हैं भी सरकार हमारे साथ बैठ के मसले का हल नहीं करना चाहती। सी टू फिफ्टी के ऊपर भी उनका कोई निर्णय है। किसान मजदूर के कर्ज के बारे में बोलने मालूम करना पड़ेगा कितना है। भाई ये बैंकों का काम है, दस मिनट का काम है, भारत सरकार चाहे डेटा पाँच चार दिन में कलेक्ट करके दे सकती है, कौन सी बड़ी बात है। हम कहते हैं चलो डेटा भी नहीं, आप अनाउंसमेंट कर दीजिए भी हम किसान मजदूर का कर्ज माफ करेंगे, नोटिफिकेशन कीजिए, कैसे कैसे करना है, कैसे कैसे करना है, ये आने वाले समय में पता चल जाएगा। तो तो ए, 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 तो मीटिंग च असी सारी वार्ता उन मीटिंग में हमने सब कुछ वहाँ बोला है, सब कुछ कहा है। इस वजह से जब मीटिंग सिरे नहीं लगी तो हमें सबको मिलकर ये दस बजे का बॉर्डरों के ऊपर जाने का निर्णय लेना पड़ा। हमारी ओर से बिल्कुल पीसफुल।
कोई टकराव नहीं करेंगे सरकार से। सरकार गोली मारे, लाठी बरसाए, सहेंगे दिल पर, ठीक है। आंसू गैस के करे, वो कर ही रहे हैं सब कुछ। हमारी ओर से उधर फौज के जवान भी हमारे घरों से हमारे भाई हैं, पुलिस के जवान भी हमारे हैं, इधर भी हमारे हैं, ठीक है। तो हम पूर्ण पीसफुली पुरअमन ढंग से ये सब करेंगे जो हमारा निर्णय है। दूसरा, हम मीडिया से अपील करना चाहेंगे कि हमारे अक्स को बिगाड़ा ना जाए, ठीक है। वो हमारे अक्स को से हम देश के किसान मजदूर हैं। किसी जो बोला जा रहा है मीडिया में, कोई कांग्रेस को नहीं, कोई कांग्रेस हमें सपोर्ट नहीं करती। हम कांग्रेस को भी उतना दोषी मानते हैं जितना भाजपा दोषी है। ये नीतियां तो कांग्रेस लेके आई हैं, हम कोई लेफ्ट नहीं है। हम जो C P I C P M ने जो बंगाल में राज किया, उन्होंने बीसों गलतियां की, वहां सब पश्चिमी बंगाल में कौन सा इनकलाब आ गया। हम किसी के पक्ष वाले नहीं हैं, हम किसान मजदूर की आवाज उठाने वाले हैं, उनके आदमी हैं। तो आ, बाकी हम फिर अपने आ, लोगों से अपील करेंगे, चाहे पंजाब और देश के गायक हैं, बुद्धिजीवी हैं, एन आर आई भाई हैं, चाहे और सिविल सोसाइटी है, सभी सिविल सोसाइटी, उसमें पत्रकार भाईचारा भी आता है, वो जरूर इस बड़े आंदोलन में, ये हमारा सवाल नहीं, हम हम नहीं कहते, एक सौ चालीस करोड़ देशवासियों की मांग है, उसमें से साठ करोड़ से अधिक किसान है जिस देश में, खेत मजदूर अलग हैं, तो सत्तर पचहत्तर परसेंट आबादी की मांग है। सब हम मिलके करेंगे, इस देश को हम आगे लेके जाना चाहते हैं। अगर कृषि बच गई तो देश बच जाएगा। तो ये हमारी बात सी। और मैं हुण ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਦੇਖੋ ਭਰਾਓ, ਪੰਜਾਬੀ ਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਮੀਡੀਆ, ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਮੀਡੀਆ ਕਹਿਣਾ ਚੰਗਾ, ਕੋਈ ਮਾੜਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਜ਼ਰੂਰ ਮੀਡੀਆ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਸਹਿਯੋਗ।